हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल SMII पे। और इस चैनल में हम आपके लिए LATEST INVESTMENT IDEAS भी लेके आते हैं और आपको नए नए स्टॉक्स की नई नई न्यूज़ भी बताते हैं। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं LARSEN & TOUBRO INFOTECH LIMITED की। इस कंपनी में आज बहुत ही बड़ी ब्रेकआउट देखने को मिली है। आज इस स्टॉक में 12.70% के अराउंड तेज़ी देखने को मिल रही है ऑन 19 अक्टूबर एट 10:48 AM। तो ये जो स्टॉक है 6653.15 रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है। तो आप देख सकते हो बहुत ही बड़ी इस स्टॉक में आज ब्रेकआउट देखने को मिल रही है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इसके Q2 के नंबर्स आए हैं। तो इसके नंबर्स का इम्पैक्ट इस कंपनी की जो शेयर की प्राइस पे देखने को मिल रहा है और पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन की जा रही हैं। इसके नंबर हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि इस कंपनी के जो क्वार्टर टू के नंबर्स हैं कैसे रहे हैं और आने वाले टाइम में इसकी BUSINESS COMMENTARY किस तरह की निकल कर आ रही है। इसकी प्राइस की परफॉर्मेंस का भी हम एनालिसिस करने जा रहे हैं। इसके सपोर्ट लेवल भी देखेंगे, रेजिस्टेंस लेवल भी चेक करेंगे। आप एंड तक हमारे वीडियो के साथ बने रहिएगा। सबसे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। सो आइए आगे बढ़ते हैं आज के वीडियो की तरफ। सबसे पहले इसकी जो डिटेल चेक कर लेते हैं, इसकी प्राइस का एनालिसिस कर लेते हैं। तो क्लियरली इस स्टॉक की जो ओपनिंग हुई थी बहुत ही गैप अप ओपनिंग हुई थी। आप देख सकते हो इसकी ओपनिंग जो हुई है दैट इज़ एट 6444 और उसके बाद इसने हाई जो लगाया था दैट वाज 6791 एंड इसका जो लो है दैट इज़ नियरली 6380। तो आप देख सकते हो इसका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है दैट इज़ नियरली 1.16 लाख करोड़ एंड इसकी जो पीई रेशियो है दैट इज़ नियरली 57.96। और ये जो स्टॉक है ये डिविडेंड यील्ड 0.60% के हिसाब से देता है। तो आइए अब हम इस स्टॉक की पास्ट 5 डे की परफॉर्मेंस चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे भी आपको पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिलेगा और ninety two point, twelve point ninety two percent की तेज़ी आपको देखने को मिल रही है। और आप देख सकते हो पहले ये जो स्टॉक है बहुत ही रेंज बाउंड काम कर रहा था और इसका जो लोअर सपोर्ट लेवल निकल कर आ रहा है वो 5800 पे निकल कर आ रहा है। आज के दिन इस स्टॉक में बहुत ही बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है। यदि इसका पास्ट 1 मंथ का परफॉर्मेंस चेक करें तो यहाँ पे 19.93% के राउंड तेज़ी देखने को मिल रही है। पहले इसमें अप ट्रेंड था, फिर इसमें जो है कंसोलिडेशन भी हुई थी। तो आप देख सकते हो ये जो स्टॉक है अब पॉजिटिव ट्रेंड के मूड में चल रहा है। स्लोली एंड स्टेडीली ये पॉजिटिव डायरेक्शन में मूव कर रहा है, बहुत ही अच्छी ग्रोथ शो कर रहा है। तो अब इसका जो ट्रेंड है वो पॉजिटिव निकल कर आ रहा है। यदि इसकी 6 मंथ की परफॉर्मेंस देखें तो यहाँ पे 63.73% के राउंड रिटर्न्स देखने को मिल गए हैं और इसका चार्ट पैटर्न देखें तो बहुत ही लीनियर एंड पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिल रहा है।
अब यदि इस स्टॉक की वन ईयर की परफॉर्मेंस देखें तो आप देख सकते हो इसने लास्ट वन ईयर में बहुत ही बढ़िया रिटर्न्स दिए हैं, 120% के मल्टी बैगर रिटर्न्स दे दिए हैं। तो इसका जो चार्ट पैटर्न है ये भी बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड शो कर रहा है। ऐसा नहीं है कि इसमें कंसोलिडेशन नहीं हुई है, आप देख सकते हो इस स्टॉक में पहले तेज़ी थी, फिर इसमें कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेशन भी आई थी, लेकिन आजकल इस स्टॉक में बहुत ही बढ़िया तेज़ी देखने को मिल रही है, बहुत ही अच्छा ट्रेंड देखने को मिल रहा है। तो लास्ट वन ईयर में इस स्टॉक ने अपने इन्वेस्टर्स का जो पैसा है दुगना से भी ज़्यादा कर दिया है। यदि लास्ट फाइव ईयर का डाटा देखें तो यहाँ पे क्लियरली मल्टी बैगर रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं, 966% के रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं और इसका जो चार्ट पैटर्न है ये भी बहुत ही positive and bullish trend show कर रहा है। तो आप देख सकते हो इसने अपने इन्वेस्टर्स का पैसा लास्ट फाइव ईयर्स में टेन गुना से भी ज़्यादा कर दिया है। तो बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिल रहे हैं। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखें तो 850% के अराउंड आपको रिटर्न्स देखने को मिल जाएंगे, बढ़िया रिटर्न्स देखने को मिलेंगे, मल्टी बैगर रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। तो क्लियरली ये एक मल्टी बैगर स्टॉक निकल कर आ रहा है। इसका कंपैरिजन डिफरेंट कंपनीज के साथ करें तो आप देख सकते हो आज के दिन LARSEN & TOUBRO लिमिटेड में 2.69% की तेज़ी है, माइंड ट्री में आप 2.71% की तेज़ी देखने को मिल रही है, टेक महिंद्रा में 3.76% की तेज़ी देखने को मिल रही है और आईटी सेक्टर में अच्छी तेज़ी आज के दिन हो रही है। इन्फोसिस भी 1.86% ऊपर है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज आल्सो 0.77% ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो सेंसेक्स में भी आज तेज़ी देखी जा रही है। ये सेंसेक्स जो है वो 62,000 को क्रॉस कर चुका है आज के दिन। तो आप देख सकते हो बहुत ही पॉजिटिव पॉजिटिव पॉइंट इस स्टॉक में निकल कर आ रहे हैं। अब हम इस कंपनी के रिजल्ट्स देख लेते हैं, नंबर्स देख देखते हैं जो कि लेटेस्ट अभी आए हैं क्वार्टर टू के numbers. What should investors do with L and T Infotech, buy, sell और hold post the Q two results. तो इस जो इसके इन्वेस्टर्स हैं उनको अब क्या करना चाहिए, इसको बाई करना चाहिए, सेल करना चाहिए या होल्ड करना चाहिए, इसको हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो एक अदर न्यूज़ में हम देखेंगे कि इस कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो इंक्रीज़ हो गया है, 551.7 करोड़ हो गया है। तो रेवेन्यू भी ग्रो होके 3767 करोड़ हो गया है। आइए अब हम इसके नंबर्स भी देख लेते हैं और ब्रोकरेज का इस स्टॉक पे क्या कहना है उसको भी थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो पिछले टाइम में ये जो स्टॉक है मल्टी बैगर रिटर्न्स अपने स्टॉक इन्वेस्टर्स को दे रहा है। तो अब Q2 के नंबर्स के बाद अब हमें क्या करना चाहिए इस पे आज हम बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके जो LATEST NEWS है वो चेक कर लेते हैं। LARSEN & TOUBRO, LARSEN & TOUBRO INFOTECH, that is L and T I, इसको शॉर्ट नेम में हम एल आई टी आई भी बोलते हैं, एल टी आई भी बोलते हैं, LARSEN & TOUBRO INFOTECH। तो ये जो कंपनी है 52 वीक हाई को टच कर गई है, 6680 को भी टच कर गई है, क्रॉस कर गई है और नियरली 14% ऊपर ट्रेड कर रही है।
जैसे कि आज इसके चार्ट में हमने देखा है क्लियरली इसमें जो है आपको अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। यदि इसके नंबर्स देखें तो इस कंपनी के Q two and financial year twenty two के जो नंबर्स हैं they rose by nearly 11.1% at rupees 551.7 crores from 496.8 crores and the rupee revenue was up nearly 8.8% at rupees 3767 crore from the 3462 crores quarter on quarter basis. तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी बहुत ही पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिल रही है। इस कंपनी का जो प्रॉफिट है वो 11.1% के हिसाब से बढ़ गया है और इसका जो रूपी रेवेन्यू है वो 8.8% के हिसाब से बढ़ गया है on a quarter on quarter basis. तो बहुत ही पॉजिटिव ग्रोथ यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है। The earnings before interest and tax that is EBIT rose nearly 14% at 648.2 crore and margin was up nearly 17.2% on a quarter on quarter basis. तो बहुत ही बढ़िया ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिल रही है। ये जो कंपनी है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अच्छी ग्रोथ जो है वो शो कर रही है। आइए आगे बढ़ते हैं, आप देख लेते हैं कि जो ब्रोकरेज फर्म्स हैं वो इस स्टॉक पे क्या कमेंट्री दे रहे हैं आफ्टर द Q2 numbers. सबसे पहले मॉर्गन स्टैनले का देख लेते हैं। The research firm has kept an underweight on the stock on the back of unfavourable risk reward. It has raised the target price to rupees 5500 from the 5150 after the company reported a strong beat on the revenue. जो इस कंपनी की रेटिंग है वो अंडरवेट है, लेकिन इस कंपनी का जो TRAGET है वो 5500 हो गया है और बहुत ही पॉजिटिव TRAGET यहाँ पे देखने को मिल रहा है, क्योंकि इस कंपनी का जो रेवेन्यू आया है, इस कंपनी के जो नंबर्स आए हैं बहुत ही स्ट्रॉन्ग आए हैं और उन्होंने बहुत ही अच्छी ग्रोथ जो है वो शो की हुई है। The commentary, the commentary on the sustainability of the demand environment is robust and it is nudging up its estimates. तो ये जो कंपनी है कंटिन्यूसली अपने एस्टिमेट्स को बीट कर रही है, इसीलिए जो ब्रोकरेज है इस फर्म पे बहुत ही पॉजिटिव है, बहुत ही बुलिश है और नए TRAGET दे रहे हैं 5500 के। यदि सिटी के देखें तो ये भी जो स्टॉक है ये they have maintained a sell rating and they have raised the target price to rupees 5180 from 4770। तो इसके भी जो TRAGET है वो इंप्रूव हो गए हैं। ऑल्दो इनकी जो रेटिंग है अभी सेल की आ रही है, क्योंकि इस कंपनी की जो वैल्यूएशंस हैं बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई हैं, बहुत ही ज़्यादा इस स्टॉक में पहले ही तेज़ी देखने को मिल रही है, बट इसके जो TRAGET हैं वो बढ़ गए हैं। It was a strong Q2 as the revenue was ahead of the expectations. The growth was broad-based and largely driven by the small and mid, mid-side deals. तो आप देख सकते हो इस कंपनी के जो डील विन्स हैं बहुत ही अच्छी हैं, स्मॉल साइज़ में, मिड साइज़ में बहुत ही अच्छी डील्स हुई हैं और इस कंपनी के जो ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स हैं बहुत ही पॉजिटिव निकल कर आ रहे हैं। The EBIT margin improved quarter on quarter despite higher attrition and supply side concerns. The Citi has raised the target for the financial year 22, 23, 24 estimates by 5, 3 and 2% and multiples to 35x. तो यहाँ पे भी बहुत ही पॉजिटिव जो है वो ग्रोथ और पॉजिटिव TARGET जो है वो एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं। अब हम तीसरी कंपनी का देख लेते हैं, तीसरी ब्रोकरेज फर्म का देख लेते हैं जो कि शेयर खान है। We estimated the company to report the USD and EPS CAGR growth of 15 and 16% over the financial year 22 to 24 E. At the current market price the stock trades at 38x oblique 33x its financial year 23E and 24E earnings, which though expensive is justified given its industry leading revenue growth prospects with stable margins, strength in addressing the transformation spending and strong return ratio. तो आप देख सकते हो बहुत ही पॉजिटिव यहाँ पे कमेंट्री निकल कर आ रही है शेयर खान की तरफ से, और इनके जो बाई रेटिंग निकल कर आ रही है यहाँ पे, और इसके जो TARGET है they are at 6850। तो बहुत ही पॉजिटिव TARGET यहाँ पे निकल कर आ रहे हैं शेयर खान की तरफ से। और जो BUSINESS COMMENTARY है वो भी बहुत ही पॉजिटिव है। लास्ट में मोतीलाल ओसवाल को भी देख लेते हैं। तो जो मोतीलाल ओसवाल है they have raised their financial year 22 E and 23 E EPS by around 7% on the back of strong demand outlook. तो इस कंपनी की जो डिमांड आउटलुक का बहुत ही पॉजिटिव है, which led to the revenue upgrades. तो अब इस कंपनी के जो रेवेन्यू के फिगर्स हैं वो अपग्रेड हो गए हैं। As the digital, digital turn mainstream, we expect the company to benefit from the continued investments in the digital capabilities, strong client addition, its mining abilities, and this should result in the industry leading growth. तो ये जो कंपनी है बहुत ही इनोवेटिव कंपनी निकल कर आ रही है और इस कंपनी की जो कैपेबिलिटीज़ है they are very very strong. The client addition is also good and mining abilities are also very very strong. So therefore the TARGET price of rupees 6430 has been maintained by the neutral rating. तो बहुत ही पॉजिटिव TARGET निकल कर आ रहे हैं। जो मैक्सिमम TARGET है they are 6800 plus by the Sharekhan. तो इतने TARGET लेके आप इसके अकॉर्डिंगली अपनी इसमें पोजीशन बना सकते हो। अभी ये स्टॉक बहुत ही चल चुका है तो इसमें आप लमसम investment ना करें और सिप के थ्रू ही investment करें। तो ये स्टॉक एक बहुत ही बढ़िया स्टॉक निकल कर आ रहा है।